दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा विलियम बटलर येट्स की एक बहुत ही famous poem Leda and the Swan. इस पोएम में विलियम बटलर येट्स एक स्टोरी बताते हैं। एक ग्रीक मिथ है जिसमें लेडा नाम की एक लड़की थी, उसका रेप एक गॉड ज्यूस ने कर दिया था। हंस बनकर आया था, रेप कर दिया। लेडा प्रेग्नेंट हो गई। उसके बाद लेडा को एक लड़की हुई, हेलन, और हेलन की वजह से ट्रोजन वॉर हुआ था और उसमें कितनी बर्बादी हुई थी हम सबको पता है। तो येट्स ने इस पोएम में उस रेप का पूरा किस्सा चौदह लाइन की इस पोएम में नए तरीके से बताया। उन्होंने बताने की कोशिश की है कि किस तरह पावरफुल लोग जो करते हैं उसका हर्जाना किस तरह दूसरे लोगों को उठाना पड़ता है। ये चौदह लाइनों की एक सोनेट है जिसमें एक एक लाइन का मतलब मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। पहली लाइन में वो बोलते हैं अ सडन ब्लो, मतलब कि गॉड ज्यूस ने जब अचानक एक स्वान बनकर यानी एक हंस बनकर लैडा पर अटैक किया तो वो एक सडन ब्लो था, एक अचानक से लगने वाला झटका। The great wings beating still, मतलब जब उसने हंस बनकर अटैक किया तो अपने ग्रेट विंग्स से, जो बहुत सारे उसके विंग्स थे, उससे उसने लेडा को टच किया। Above the staggering girl, staggering का मतलब होता है हेल्पलेस लड़की, हेल्पलेस गर्ल। अबव का मतलब बढ़ रहा था, वो उस हेल्पलेस लड़की की तरफ बढ़ रहा था। हर थाइज, हर थाइज मतलब लेडा की thighs, caressed by dark webs, by the dark webs मतलब उसके डार्क वेब्स से उसने उसकी थाइज को होल्ड किया या पकड़ा। करेस्ड मतलब होल्ड किया, और डार्क वेब्स मतलब ऐसे जानवर होते हैं ना जिनके पंजे होते हैं, वेब की तरह होते हैं, आपस में चमड़ी चिपकी हुई रहती है, कुछ इस तरह से। हर नैप मतलब उसकी गर्दन के पीछे वाला हिस्सा कॉट पकड़ लिया बाय his bill, bill मतलब चोंच से, उसने अपनी चोंच से उसकी गर्दन के पीछे वाला हिस्सा पकड़ लिया। He holds her helpless breast upon his breast, मतलब ही होल्ड्स मतलब उसने पकड़ लिया बहुत कस के, उसको अपने से लगा लिया, बहुत कस के लगा लिया, उससे चिपका के उसने उसकी बॉडी को प्रेस किया बहुत टाइटली उसको असॉल्ट करने के लिए। उम्मीद करता हूं यहां तक क्लियर है। आगे की दो लाइनों में वो क्या बोलते हैं कि वो गॉड जो था ज्यूस, उसने लेडा की थाइज को खोलने की कोशिश की उसका रेप करने के लिए। वो पूछते हैं कि how can those terrified vague fingers, how can those terrified vague fingers, किस तरीके से लेडा की वो टेरिफाइड फिंगर्स पुश करती उस feathered glory from her losing thighs, मतलब उसको जो ज्यूज उसकी थाइज को जब खोल रहा था तो उसको किस तरीके से पुश करती, मतलब किस तरीके से गॉड ज्यूज को रोक पाती जो वो कर रहा था। और नेक्स्ट दो लाइनों में भी वो एक सवाल पूछते हैं कि how can body laid in that white rush but feel the strange heart beating where it lies, मतलब किस तरीके से लेडा भी खो गई उन ब्लर वाइट फीदर्स को देखकर, उस हंस के ब्लर वाइट फीदर्स को देखकर वो भी खो गई। But feel the strange heart beating, मतलब उसकी हार्ट बीट अजीब सी हो गई थी, उसे अजीब सा लग रहा था जिस वक्त वो उसका रेप करने आया था। आगे येट्स बोलते हैं a shudder in the loins engenders there. इस लाइन का मतलब ये है कि उस हंस के रूप में आए गॉड ज्यूस ने अपना सीमन लेडा के अंदर इजेक्ट कर दिया, जिसके बाद हेलन हुई। और उसके बाद वाली लाइन में बोलते हैं कि यही कारण बना जब ट्रोजन वॉर में दीवारें टूट गई, the broken walls, the burning roof and towers, जब छतें जल गई, टावर्स जल गए और एगामेमनन की डेथ हो गई। यही, यहीं से ही ट्रोजन वॉर की शुरुआत हुई थी। बीइंग सो कॉट अप, इसके बाद में लेडा बिल्कुल एकदम कॉट अप हो गई थी, यानी खो गई थी। इसके बाद लेडा बहुत ओवरवेल्म हो चुकी थी और ओवर पावर्ड हो चुकी थी, जिस गॉड ने उस पर अटैक किया था उसकी वजह से बहुत ज़्यादा ओवर पावर्ड हो चुकी थी वो। और आगे की दो लाइनों में एक और सवाल पूछते हैं कि did she put his knowledge with his power before the indifferent beak could let her drop. मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि भले ही उस हंस ने, ज्यूस जो हंस के रूप में आया था, उसने उसका रेप कर दिया, लेकिन रेप करने से उसमें वो ओवर पावर्ड हो गई, लेकिन क्या उसमें इतनी समझ भी आ गई कि इस रेप का क्या आगे अंजाम होने वाला है? क्या वो इतना भी समझ चुकी थी कि आखिर वो थी तो एक इंसान ही ना, क्या उसमें उसकी जो गॉडली फॉरसाइट थी ज्यूस की, वो भी आ चुकी थी? जिस वक्त उस हंस ने उसको उसकी चोंच में दबा रखा था, उससे पहले की बात हो रही है ये। तो यहाँ तक ये पोएम थी। यहाँ पे एंड में वो सवाल पूछ रहे हैं क्या लेडा को इसका अंजाम पता था कि इस रेप के बाद में आगे क्या अंजाम होगा, कि इतना बड़ा ट्रोजन वॉर होगा, ये सब पता था लेडा को। इस सवाल के साथ वो पोएम को ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।